इलाहबाद संसदी सीट पर कॉंग्रेस के उज्जल रमर्सिंग की दावेदारी तै हो गई है बस आपचारी घोसडा ही बाकी है मंगलवार को लखनव में कॉंग्रेस की सदस्ता भी ग्रहण कर लेंगे हला कि सपा के वरिष्ट नेता तथा उज्जल के पिता रिवती रमर्सिंग कॉंग्रेस जोईन नहीं करेंगे सपा के साथ गडबंदन के तहथ इलाहबाद सीट कॉंग्रेस के खाते में आ गई है इसके बाद से ही कर्चना के पूर विधायक सपा नेता उज्जल के कॉंग्रेस टिकर पर चुनाओ लड़ने की संभावना जताई जा रही है हाला कि यह भी चर्चा है कि उज्जल सपा में रहते हुए कॉंग्रेस से चुनाओ लड़े लेकि इस पर कॉंग्रेस का स्रिष नेतुत तयार नहीं हुआ इसके अलावा कॉंग्रेस के सामने यह भी चिंता थी कि उज्जल के पार्टी जोईन करने से सपा किसांत गड़बंधन में दूरी बन जाए ऐसे में दोनों दलों के शिर्ष नेतुत के बीच शामती के बाद उज्जल को कॉंग्रेस जोईन कराने और पार्टी का उमिद्वार बनाये जाने की बात कही जा रही है उज्जल रमर्ट सिंग का भी कहना है कि दोनों पार्टी की राष्टे अध्यच्छुक बीच सामती बनी है इसी के अधार प्रभमंगलवार को लखनव में कॉंग्रेस की सदस्ता ग्रहण करेंगे उनका कहना है कि कॉंग्रेस के सिंबल पर चुनाओ लड़ेंगे हाला कि इसकी घोसरा दिल्ली से की जाएगी उज्जल की कॉंग्रेस की सदस्ता लेते समय पार्टी की प्रदेश प्रभारी अविनास पांडे अध्यच अजयराज समेत अनेक वरिष्ट नेताओं के रहनी की उमीद है